चलिए आपको लेकर चलते हैं कोलकाता के इंडियन म्यूजियम में जो जवाहरलाल नहरू रोड पार स्ट्रीट में स्थित है अगर आप मेट्रो से आ रहे हैं तो पार स्ट्रीट स्टेशन के गेट नमबर एक से बाहर आएं कोलकाता में इंडियन म्यूजियम को जादुघर भी बोलते हैं 1814 की ये म्यूजियम भारत की सबसे बड़ी और पुरानी संग्रालय है इसमें प्राचीन वस्तुएं जीवाश्म, ममीज और मुगल चित्रों के दुरलब संग्रय है ये है मैमल गैलरी यहाँ पर आप प्राचीन जीव जनतों की हड्डिया या स्केलेटन्स देख पाएंगे आर्केलोजी गैलरी में आप भारत में मुर्ति कला के विकास को समझ पाएंगे ये प्राचीन मुर्तियां दूसरी शताब्दी से पंद्रवे शताब्दी तक की है जिसमें कुशाना, गुपता, चंदेला, पल्लवा, विजैनगर, चोला, आदी के समय की मुर्तियां डिस्पले की हुई है अनलवे शताब्दी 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 से उसमें तक की है झाल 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 फोसिल गैलरी में आपको तरह तरह के जानवरों और पेड़ पौधों की जिवाश्म देखने को मिलेगी झाल जोआलोजी गैलरी में आपको तरह तरह के जीव जनतू ममी रूप में प्रिजर्व की हुई अवस्था में दिखेंगे यूमन इवल्योशन को भी यहाँ पर दिखाया गया है इस वेल के स्केलेटन की उचाई वाकई हैरत अंगेज है झाल यहां आप इजिप्ट की ममी भी देख सकते। पर अंदर वीडियो या फोटोग्राफी एलाउड नहीं है। बर्ड्स गैलरी में आपको विभिन्न प्रकार की पक्षियों की ममीज देखने को मिलेगी। फिश गैलरी में आप बहुत तरह की मचलियों की प्रिजर्व ममीज देख पाएंगे। टेक्स्टाइल गैलरी में आपको कश्मीर की शौले, पंजाब की फुलकारी चादर, बनारसी साडी, बंगौल की नकाशी की हुई अनेक साडीयों के डिजाइन जैसे जामदानी, बालुचरी आदी और अनेक राज्यों की हस्त शिल्प कला देखने को मिलेगी। इस म्यूजियम में ऐसे और भी कई ग्यानवर्धक गैलरीज हैं। यहां के म्यूजियम शौप से आप सोवेनियर्स और अन्य चीज़े खरीच सकते हैं। तो जब भी कोलकाता आएं तो इंडियन म्यूजियम में जरूर जाएं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे शेयर करें। और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्रूलें। तो ज्टेस्टाइब करें। चैनल सब्सक्राइब करना भापको हमारा वीडियो थोग्वच्ड़ सब्सक्राइब करें। झाल झाल